दोस्तो नमस्कार आज की वीडियो में आप सब का स्वागत है आज की जो वीडियो है वो बड़ी चकपटी है आज हम आए हैं बादुरुगड के सबसे फेमस दिल्ली एगरोल सेंटर पे यहां पर बहुत ज़्यादा बीड रहती है दोस्तो बहुत ही फेमस पहले से एगरोल गेर दिये सबसे पहले मैं आपको इनका जो मैनू है वो दिखा देता हूँ यहां पर करीब 17 परकार के रोल आपने मिलेंगे जिसमें वैज रोल एग रोल और चिकन रोल बहुत सारे हैं कहां पर आये हैं यह देखो दिली रो तकरोड मैट्रो पिलर 838 के सामने बिलकुल यह दुकान है और दुकान पर बीड आप देख सको हो बहुत ज़्यादा बीड इस पर रहा है बच्चे भी नोजवान भी और मेरी बेहने भी इस दुकान पाऊँए हैं क्योंकि यहां की ज हुआ गरम है भाई ने यहां पर डाल दी चाउमीन और चाउमीन के उपर डालेंगे भाई अभी यह प्याज डाल दिये देखो और इसको मिक्स कर दिया यह अच्छी तरह है प्याज और चाउमीन मिक्स कर दी मिक्स करने के बाद करीब दो तीन मिनटी इस ने पका लेंगे थोड़ा सा ओयल और इसके उपर डाल दिया है ताकि ये तब इसे चिपके ना तो अभी इसको मिक्स करने के बाद जो हमारा मसाला है एग रोल के लिए वो बिल्कुल तयार है और अभी भाई देखो जी मसाले को तयार करने में लगे हुए हैं जो की चाउमीन और प्याज हैं म अंडा डाल दिया एक अंडा और इसके उपर डाल दिया ये डबल एग रोल है और इसको पलट दिया है निच्चे से देखो कितना सुन हरे रंकाई हो गया है एक अपना तयार हो गया अभी दूसरे की बारी ये दूसरा आ गया इसके उपर एक अंडा फिर दूसरा अंडा औ तो अभी इसको मिला देंगे, अच्छी तरह मिलाने के बाद इसको पलट देते हैं इस तरह और काफी सुन्दर दिखाई दे हैं, बहुत इला जवाब, अभी फिर शे ओल और एक रोल फिर शे दो बन चुके हैं, काफी संख्या में भाई न रोल बनाने पड़े हैं क्योंकि भ इस पर रोल बनाएजा हैं, काफी बड़ा तवा है, अभी सर्दी सरू हो गई है तो इसलिए और भी ज्यादा भीड इस दुकान पे लगने लगी, और भाईगी स्पीड देखो आप, क्योंकि भीड है तो भाई, स्पीड भी बड़ानी पड़े हैं भाई न काफी सारी, और एक बार फिर शेवयल और छटा रोल अपना आ गया है तवेप है, यह देखो जी, अभी से मूँ में पाणी आने लग गया, बहुत ही फैमस है दोस्तों यह बाहदुरगड में, एक तरफ से शेकने के बाद दूसरी तरफ से भी शेक रहे हैं, ताकि यह कच्चे ना रहें, ताकि जो अंडा है वो कच्चा ना रहें, और अब यह शिकने के बाद जाएंगे दूसरी जगह पे, जहां पे दूसरा भाई इसकी तोपिंग करागा, यह मसाला आगया अपना, और साथ में रखते हैं भाई जो चाउमीन का मसाला था, वो भी रोल के उपर रख दिया, नि रोल अपने तयार होन लग रहे हैं दोस्तों, अभी रैड सोस आगी इनके उपर, रैड सोस के बाद नंबर है, वाइट सोस जो है, इस से इसका सवात जो है, दुगना हो जाएं, बड़े ही मजेदार रोल हैं, और अभी इनको फोल्ड कर दिया जागा, यह कर दिया जी फोल अभी जो नोन वेजिटेरियन लोग है, जिनको नोन वेज पसंद है, उनके लिए चिकन का मसाला यहां पर तवे पर तयार होने लग रहा है, दरसल इस दुकान पर दोस्तों, नोन वेज का भी है, और जो वेज खाना पसंद करते हैं, उनके लिए स्पेशल तवा है, अलग स यह तरह रोल तयार करने पड़ा है बस मसालय फरक ओ एग रोल में चावमीन का मसाला जहा है और इसमें यह चिकन کا जहा है अभी भाई ने तेखो सोस़ डाल दियर उसके उपर सेम प्रोसेशिंग है जैसे की एग रोल में डलने हैं जो चावमिन वड़ा है ऐसे ही चिकन में सोस डलती है वाइट सोस टमेटो सोस और गरीन चिली सोस ये फोल्ड कर दिये जी और ये जो नोनवेज रोल हैं वो भी खाने के लिए बिलकुल तयार हैं आप लोगा ने इनका जो नोनवेज आइटम है जो नोनवेज रोल हवे तो देख लिए अभी चलते हैं जो शुद्ध साकारी रोल ये बनाओं हैं दोस्तों उसके लिए देखो दुकान के अंदर ये अलग शेतवा है उसके उपर डाल दिये देखो प्याज थोड़ी सी सिमला मिरिच और ये मसाला थोड़ा सा नमक इसके उप कर दिया ये देखो जी बहुत अच्छी सुगंद दोस्तों उठनला गरी है यहां पर दो अप्सन आपने मिल जाएंगे दो तवे हैं एक नोनवेज एक प्योर वेजिटेरियन तो जो वेजिटेरियन लोग है वे अंदर दुकान चे लेते हैं और जो नोनवेजिटेरियन है वे वार्चे लेते हैं तो अपना मसाला जो वेजिटेरियन का वो तयार हो गया है ये साइड में कर दिया और अभी इसके उपर ओयल डाल दिया और ये आगया जी अपना रोल इसको अब अच्छी तरह से पका लेंगे ये प्योर वेज है ये देखो जी रोटी की तरह है एक तरब से शेख दिया अभी दूसरी तरब से शेखेंगे इसने बिल्कुल रोटी की तरह सेखते हैं और ये जो प्याज अपने वे उठा गया जो पहले से तयार चाउमीन है उसके उपर रख दिये है और ये जी अपना रोल तयार हो गया है और ये डाल दी तो वे चाउमीन और जो हमारा प्याद शिमला मिर्च का जो मसाला था वो मिक्स कर दिया है और ये रोल गया अपना साइड में और साथ में गया मसाला तो ये देखो जी यह यहां पा आ गया है अभी लड़का इसकी फीलिंग करेगा गरीन चिली सोस और जी ये टमेटो सोस थोड़ा सा मसाला और वाइट सोस तो वेजिटेरियन में भी काफी ओप्सन है अभी तयारी करेंगे दोस्तों तवा साप कर दिया है ओयल डाल दिया अब जो चीज बनने जा रही है दोस्तों वो है वेजिटेरियन लोगों की पहली पसंद अभी पनीर का जो रोल है वो बनाऊंगे अभी प्याज डाल दिये हैं और प्याज के बाद थोड़ी इसी शिमला मिर्च ये कर दिये हैं मिक्स उपर से मसाला डाल दिया और ये थोड़ा सा नमक अभी इसको मिक्स कर लेते हैं ये देखो जी मसाला अपना रेडी हो गया है अब आएगा इसमें बहुत सारा पनीर ये देखो जी ये पनीर और मसाला बिलकुल मिक्स कर दिया है थोड़ा सा इसने पका लेंगे और फिर वही प्रोसेसिंग थोड़ी सी इसमें गरीन चीली सोस मिलाई है मसाले में जो पनीर का मसाला है चीश से एक अच्छा टैस्ट आओए ओयल डाल दिया और डाल दिया उपर से रोल थोड़ा सा इसने भी पका लेंगे तो वेजी तेरीन में भी काफी ओप्षन आपने मिलेंगे बहुत अच्छी सोप है दोस्तो यह अपना रोल पक गया है एक साइड चे दूसरी साइड चे पक गया है और इसके उपर जाएगा अब जो अपना पनीर का मसाला है वो दोस्तों यह देखो कितना स्यांदार रोल दिखाई दे है तो वेजी टीरियन लोग भी यहाँ पर आ सके है उनके लिए भी ओप्षन है सत्रा परगार के यहाँ पर एग रोल मिल ले है और वेजी टीरियन भी साथ में है कुछ वेराइटी नोन वेजगी हैं वेजिटेरियन है तो ये देखो जी इस पर भी सोश डाल दी तिनो और ये कर दिया है जी फोल्ड ये हमारा प्योर वेज रोल बिल्कुल तैयार है खाने के लिए आप खा सकते हो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो आज की आप लोगान पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर दबा दिया गरो उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और साथ मैं अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करया गरो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो इसको प्लीज सस्क्राइब जरूर करें और सभी साथियों गोईशी के साथ मेरी राम राम नमस्कार खुता अफीज सत चरिया काल जै हिन दोस्तों जै वारत